कि हलो मेरा नाम डौक्टर दीपक केड़ेकर है मैं मनोविकार तक गया सेक्स रोग तक गया सम्मोन विशेश अद्निया नश्या मुक्तित अद्निया एनलपी ट्रेनर और कोच हूं आज मैं आपसे बात करने वाला हूँ सोशल एंग्जाइडी के इलाज के बारे में सोशल एंग्जाइडी बीमारी में होता क्या है कि जो व्यक्ति है उसको लोगों के साथ में बाहर जाने में उनके साथ में घुल के बात कीट करने में मिलने में डर लगता है गर के बाहर निकलना, कोई शादी बया में जाना, कोई फंक्शन में जाना, कोई उत्सों में जाना, या लोगों से मिलना जिलना उसमें उसको बहुत डर लगता है, उसको ऐसा वहां लगता है कि कुछ भी हो जाएंगा, हाथ कपकपाना, घबराट होना, बेचेनी, सीने में ध विश्वत चहरे पें ऐसा लगेंगा कि कुछ तभी इसको हुआ है और इसको समझ 보고 समझ में आया तो फिर लोग क्या कहेंगे अन्ह intent कंसे डर लगता है यह लोगों के समझ में आया तो कि कुछ तबी हो रहा है, हाथ काप पर रहे है गभराण हो रही है. या पसिना आ रहा है ऐसा, लोगों ने देख भी लिया है तो क्या? और लो वाथ? देख लिया तो. क्योंकि लोग देखेंगे, उनको ऐसा लगेंगा कि ठीक ही कुछ तबी हो रही है और बाद में वो अपना काम चालू करेंगे और आपसे पाचीच चालू करेंगे तो जब लोगों में मिलते जुलते हैं तो दिमाग में इलाना है कि लोग क्या कहेंगे या लोग मुझे देखेंगे मेरी घबरा देखेंगे लोग मेरा चेहरा देखेंगे तो फिर लोग क्या क ऐसके बदले लोग जो भी कहेंगे वह कहेंगे को यह वेक्ति को ano डोलोग Cum Laug बदले मैं नी जाता ता अच्छा है कि और यह लोगों में जाना जाना किलौन कि लोगों में जाना मिलना जुलना लोग इदी आपको सपोर्ट करने माले हैं लोग इदी आपके उपर कॉमेंट करने माले हैं वो कुछ घंटा दो घंटे कुई कॉमेंट करने माले हैं ने बोलेंगे तो मिनिट दो मिनिट कुछ तभी बोलेंगे हमने उनके तरफ खैल देने हो वहीं से हिलो मत वहीं से कहीं जाओ मत कई वापस घर में मत ना आना महीं खड़े रहना है और जो भी situation है वह situation कम deal करते हैं तो धीरे-धीरे-धीरे यह डर कम हो जाएगा उस समय है थोड़ी से गुलियां भी ले सकते दवा भी ले सकते हैं ताकि वह दवा से डर जो है ध़रकन घवराज जो है वह कम हो जाएंगी और एक बार अध्यस्ट हो गए बाची चालू किया तो धर धर कम होके फिर वो डर गायब हो जाएगा तो उसे इतने बताने का है कि घर में प्रैक्टिस करना है प्रैक्टिस को न से करना है कि लोगों में मिल रहे हैं व जो भी लोग कहेंगे वो कहेंगे, उनके साथ में रहने का है, उसके दखर लेने का नहीं है, वो क्या बोलते हैं, उसके तरफ ध्यान देने का नहीं है, वहीं टटे रो, खडे रो, जो भी आपको तकलिफ हो रही है, उसको सहना है थुड़ी देर, दीर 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 खतम हो जाए आपके संपर्ग में आने वाले काफी सारे लोगों को ये तकलिफ होंगी ये बीमारी होंगी ऐसा आपको लगता है कि लोगों को ये है तो उनको जरू ये वीडियो शेयर करो ताकि ये वीडियो लोग देखेंगे तो वो बीमारी से ठीक हो जाएंगे मुक्त हो जाएंगे और झाल झाल